नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव। हमारे channel RK Science Box पर आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो खत्म होने से पहले इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, हम आज National Science Day के बारे में जानेंगे। इसको क्यों मनाया जाता है, इसका क्या उद्देश्य है, इस दिन लोगों को राष्ट्रीय स्तर पर कौन-कौन से अवार्ड्स दिए जाते हैं, सर्व अवार्ड क्या है और हम Science Day कैसे सेलिब्रेट कर सकते हैं। आओ सबसे पहले हम इस प्रश्न के बारे में जानें कि हम National Science Day 28 फरवरी को क्यों मनाते हैं। दोस्तों, National Science Day 28 फरवरी को प्रतिवर्ष इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन रमन इफेक्ट की खोज की घोषणा हुई थी। भारत सरकार ने 1986 को 28 फरवरी को के दिन प्रतिवर्ष National Science Day के रूप में नियत कर दिया था। इस दिन को मनाने के लिए विभिन्न संस्थाओं में थीम बेस्ड साइंस से संबंधित एक्टिविटीज़ पूरे देश भर में की जाती हैं। National Council for Science and Technology and C S T C, जो कि D S T Government of India के अंडर अपेक्स बॉडी है और यह साइंस और टेक्नोलॉजी को कम्युनिकेशन करती है और संस्थाओं को एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट करने के लिए काम करती है तथा बच्चों और युवाओं में साइंटिफिक टेम्परामेंट जगाने का काम भी करती है। National Science and Technology Communication and Popularisation Awards. दोस्तों, इन अवार्ड्स की शुरुआत 1987 में हुई थी और इसका उद्देश्य नए वैज्ञानिकों के एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज करना था तथा साइंटिफिक टेम्परामेंट को प्रवोक करना था और उसको प्रमोट भी करना था। अब हम ये भी जानते हैं कि National Science Day के हर साल सेलिब्रेट होता है और हर साल ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। तो इन अवार्ड्स को छः कैटेगरी में बांटा गया है। सबसे पहली कैटेगरी है National Award for Outstanding Efforts in Science and Technology Communication in general. ये जनरल सभी के लिए है और इसमें पाँच लाख लाख तक का जो प्राइस जो है वो अवार्ड राशि दी जाती है। सेकंड है National Award for Outstanding Efforts in Science and Technology Communication through print media. तो इसमें जि-, जितनी भी बुक्स और, अ, मैगजीन जो, अ, हाई, अ, इन्फ्लुएंशियल है और, अ, अच्छे कंटेंट वाली है, उनको जो सिलेक्टेड है उनको दो लाख तक का अवार्ड दिया जाता है। National Award for Outstanding Efforts in Science and Technology Popularisation among Children, तो इसमें भी, अ, दो लाख की राशि सिम-, अ, सम्मिलित है। और चौथा अवार्ड है National Award for Outstanding Efforts in Translation and Popularisation Science and Technology Literature in Language mentioning in eighth schedule of the, uh, Constitution of India and in English. तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के, अ, बारे में और, अ, ट्रांसलेशन से संबंधित अवार्ड है, ये, ये भी दो लाख की राशि है। फिफ्थ है National Award for Outstanding Efforts in Science and Technology Communication through innovative and traditional method. जो, जो भी इनोवेटिव और ट्रेडिशनल मेथड्स हैं, अ, उनके लिए, उनमें इनोवेशन के लिए जो है वो दो लाख की राशि हर साल जो है वो दी जाती है। और सिक्स्थ और last National Award for Outstanding Efforts in Science and Technology Communication in Electronic Media. तो जो भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसमें, अ, इनोवेशन के लिए भी दो लाख की राशि जो है वो रखी गई है।
अब इस साल का जो National Science Day का जो 2022 का जो थीम है वो integrated approach in science and technology for sustainable future, और ये हमारे जो union minister of state for science and technology doctor Jitendra Singh हैं उनके द्वारा लॉन्च किया गया है। और इसका मेन पर्पज़ जो है वो to acknowledge the efforts of ordinary people, तो उनमें स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं, एम्प्लॉयज़ भी हो सकते हैं, पब्लिक लीडर्स भी हो सकते हैं और अलग अलग साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन जो हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव भी हो सकते हैं। और ये ये थीम जो है वो मल्टीपल अप्रोच जो उसको इंटीग्रेट करने के लिए साइंस और टेक्नोलॉजी में और सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए है। अब जो जो भी लास्ट जो पुराने जितने भी ईयर्स हैं उनमें जो है मतलब कुछ ईयर्स की जो है वो कौन कौन से थीम थे, तो लास्ट फोर ईयर्स के थीम यहाँ पे स्लाइड में देख सकते हैं हम कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो थीम था वो future of science technology and innovations और impact on education skill and work. और ट्वेंटी ट्वेंटी का जो थीम था वो वीमेन इन साइंस, और ट्वेंटी नाइनटीन का था science for the people and the people for science, और ट्वेंटी एटीन का था science and technology for a sustainable future. अब ये National Science Day जो है ये, ये कब डिक्लेयर हुआ? तो 1986 में जो है national council for science and technology and communication इसने प्रपोजल रखा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि 28 फरवरी को जो है वो National Science Day सेलिब्रेट किया जाना चाहिए, और गवर्नमेंट ने इसको एक्सेप्ट किया। और फिर उससे जो नेक्स्ट ईयर था 1987, उसमें 28 फरवरी को इससे ये national day science day celebration जो है वो स्टार्ट हो गई। अब national award for young women जो है जो एक्सीलेंस शो करती है तो उनके लिए मतलब ये तीन कैटेगरीज हैं। और पहली कैटेगरी है फॉर इंडिविजुअल, इंडिविजुअल लेडीज़ को ये वीमेंस को जो है वो ये अवार्ड दिया जाता है और ये फाइव लाख का है और इसमें मोमेंटो और साइटेशन भी दी जाती है। सेकंड कैटेगरी है, इसमें पंद्रह लाख का प्राइस है और इसमें भी मोमेंटो और साइटेशन दी जाती है। और थर्ड जो है वो फॉर यंग वीमेन और ये भी इंडिविजुअल है और इसमें एक लाख की राशि और मोमेंटो और साइटेशन दी जाती है। सर्व क्या है और सर्व वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड क्या है? तो सर्व वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड जो है ये मतलब प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशंस में जो काम कर रहे होते हैं, जैसे इससे इसका मतलब है कि science and engineering research board, तो जो भी अच्छा काम करने वाली लेडीज़ हैं जिन्होंने बढ़िया काम किया वीमेंस ने और बिलो फोर्टी ईयर्स की एज है यंग वीमेंस, तो उनको ये प्राइज़ दिया जाता है। और इसमें फाइव लाख की जो राशि होती है वो हर साल for the next consecutive five years जो है वो तीन ईयर्स तक ये दी जाती है। और बियॉन्ड टू थाउजेंड थर्टीन तो ये फिफ्टी फाइव वीमेंस को ये अब तक जो है वो अवार्ड दिया जा चुका है। अब बात करते हैं कि हम Science Day कैसे सेलिब्रेट कर सकते हैं अगर हमने अपने इंस्टीट्यूशन में कहीं भी संस्था में करना है तो। तो इसके करने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं, जैसे कई कॉन्फ्रेंसेज कर सकते हैं, पेपर प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, पोस्टर प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, वर्कशॉप्स कर सकते हैं, साइंस एक्सपेरिमेंट्स अरेंज कर सकते हैं, सेमिनार, फिर एमिनेंट साइंटिस्ट की टॉक करा सकते हैं हम अपने इंस्टीट्यूशन में, ऐसे राइटिंग कंपटीशन करा सकते हैं, quiz competition, poster competition, science fair करा सकते हैं, या फिर हम जो अच्छी एस्टेब्लिश्ड लैब्स हैं उनमें हम विजिट करा सकते हैं स्टूडेंट्स को। तो बड़े अलग अलग तरीके हैं, कोई सा भी हम तरीका अपना के हम Science Day की सेलिब्रेशन कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम Science Day के बारे में बात खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.